हेलो अबरीवन इस वीडियो में हम ओवियस स्टीडियो में जब पावर पॉइंट या पीडियाफ के किसी एक पेज के द्वारा पढ़ा रहे होते हैं तीच कर रहे होते हैं या कोई भी अधर काम हम कर रहे होते हैं तो हम चाहते हैं कि PowerPoint के किसी slide पर या PDF के किसी page पर जो है जो छोटा सा वीडियो दिखता है इस वीडियो में मेरा सिर्फ ये फोटो या इमेज दिखे फोटो या इमेज के पीछे ये जो background या background color है इसे हम remove हटाना चाहते हैं तो OVS Studio में इमेज के पीछे के background या background color को remove करने के लिए दो methods हैं पहला method है कि आप actual एक green seat खर दे एक green चादर आप buy करें उसके साथ साथ आपको ये जो green seat होता है इसको आपको अपने पीछे लगाना परेगा green seat के साथ साथ आपको lighting systems को भी properly आपको set up करना परेगा तो lighting system और green seat buy करने में खरिदने में आपका कुछ पैसा खर्च हो जाएगा तो अगर आप चाहते हैं कि हम ये पैसा खर्च ना करें तो जो दूसरा method है उसमें आप बीना खर्च के भी आप काम कर सकते हैं और आल्मोस्ट आप उसी effect को आप अनुभब कर सकते हैं जो दूसरा method है उसमें आपको एक virtual green screen इस्तेमाल करना परेगा और virtual green screen का इस्तेमाल करके हम इस वीडियो में OBS studio में अपने photo या image के पीछे जो background या background color है उसे हम remove करना सीखेंगे तो virtual green screen का इस्तेमाल कर हम OBS studio में जो background या background color को remove करेंगे इसके लिए हमें three steps से होकर गुजरना परेगा तीन steps हमें पार करना परेगा जो पहला step है वह यह है कि आप simply क्या करें कि Google Chrome आप open करें Google Chrome में open करने के बाद आप simply type करे green screen green screen आपको Google से download कर लेना है या green screen background कुछ भी आप type करें इसमें से आप यह वहला green color आप चूज नहीं करेंगे आप यह वहला करेंगे ठीक है यह वहला आप जैसे इसको क्लिक करेंगे ऐसा कुछ दिखेगा आपको और यहाँ पर यह जो है करेंगे तो यहाँ पर आपको फाइल का कोई नाम दे दे और या इसको save कर ले तो मेरे पास और यह green screen है तो इसे मैं cancel कर देता हूँ दूसरा एक और उपाय है कि आप MS Pant जो एप है उसे आप open कर ले और उसमें कोई पेज को आप fill with color से green color से आप उसको color कर दे उस पेज को फिर उसको आप फाइल में जाकर के save as में आप उसको save कर ले तो दोनों method में आपका Google से green screen आप download करते हैं या pen app में आप किसी एक page को save as करते हैं इससे क्या होगा कि आपका जो my computer है उसमें आपको आपके system में वह download या store हो जाएगा जिसका हम आगे second step में उसका इस्तिमाल करेंगे तो इस तरह से यह first step आपका समाप्त होता है second step में क्या करना है आपको zoom app का इस्तेमाल करना होगा और इसलिए आपको online रहना परेगा तो zoom app अगर आपके PC या laptop में नहीं है तो simply आप क्या करेंगे Google Chrome में आप जाएंगे और वहां से आप यहां पर type करेंगे zoom app for PC और type करने के बाद यह जो आपका first result दिख रहा है जैसे ही क्लिक करेंगे तो आपका PC अगर 32 bits का है तो आप इस पर क्लिक करेंगे और अगर अगर आपका PC या laptop 64 bit का है तो आप इस पर क्लिक करेंगे जैसे ही क्लिक करेंगे तो यह download होना शुरू हो जाएगा मेरे system में या laptop में already है तो मैं इसे यहाँ पर cancel कर देता हूँ और इस तरह से zoom app को आपको download कर लेना है उसके बाद install कर लेना है और उसके बाद आपको sign up कर लेना है sign up facebook या google जिससे आपको sign up करना है कर सकते हैं या direct भी आप sign up कर सकते हैं इसके बाद आपको क्या करना है zoom app को open करना है जो आपका second step सुरू हो चुका है zoom app जैसे ही आपका open होगा तो new meeting पर click करना है और new meeting पर जैसे क्लिक करेंगे तो ये देखिए आपका ये इस तरह से open होगा image तो मैं यहाँ dried cam भी इस्तेमाल कर रहा हूँ और एक मेरा laptop का ये camera है तो दो camera यहाँ पर दिख रहा है इसलिए इसे यहाँ पर cancel कर देना है और आपको आप जाना है stop video पर और यहाँ पर choose virtual background पर आपको click करना है यहाँ जाने के बाद plus के icon पर click करना है और यहाँ add images पर click करना है अब जो आप green screen जो आप download किये थे या pen app में आप उसे save edge किये थे तो उसे उस पर आपको click करना है तो यह मेरा है आप इसको open कर लेना है जैसे open करेंगे तो यहाँ पर green color add हो जाएगा अब क्या करना है यहाँ पर इसको हमें select कर लेना है जैसे select करेंगे तो क्या होगा इसे हमें cross कर देना है तो यह cross हो चुका है तो इस तरह से मेरा जो image है इसके पीछे यह background color जो है वह green हो गया लेकिन actual मेरा जो background या background color वह ऐसा है तो इसके जगा पर मुझे सबसे पहले हमको green करना होगा जो हमने green कर लिया अब हमें क्या करना है और इसे open ही करके आपको रखना होगा second step आपको समाफ्थ होता है और अब सुरू होता है third step जो final step होगा इसमें आपको obvious studio को open करना होगा obvious studio जैसे ही open होगा तो कोई एक scene के लिए जब आप काम करते हैं तो वैसे मेरा obvious studio में दो वीडियोज बना हुआ है बहुत useful वीडियोज है आप उन दोनों वीडियोज को देख सकते हैं तो हो सकता है तो मैं अपने इस वीडियो के description box के अंदर उन दोनों वीडियोज का link share कर दूँगा या मेरे अप प्ले लिस्ट में जा करके या मेरे चैनल पर जा करके आप उसे देख सकते हैं तो क्या करना है scene 1 के अंदर आपको source में आना है source में आने की बद़ प्लस के icon पर click करना है और यहाँ पर आपको करना है window capture जैसे window capture पर आप click करेंगे OK कर देना है और यहाँ पर सबसे पहले आपको क्या करना है किसी एक PDF को open कर लेना है या powerpoint में किसी slide को आपको open कर लेना है तभी आप effect जो है आप अनभव कर पाएंगे तो PDF में मैं किसी एक page को open कर ले रहा हूँ यह मेरा एक page खुल गया है जैसा कि आप देख रहे हैं तो थोड़ा से मैं इसे छोटा कर दूँ तो यह मेरा PDF अब open हो चुका है अब OBS studio में जाना है इसे मुझे cancel करना परेगा जोकि PDF खुलाओवा नहीं था इसलिए यह नहीं आपाया इसे रिमूब कर देना है और फिर से मुझे source में आना है प्लस का एकन पर क्लिक करना है विंडो कैप्चर पर क्लिक करना है यहाँ OK कर रहा है और उसके बाद आपको यहाँ पर जो विंडो है विंडो के अंदर आपको PDF जो open किया हुआ है बैक्ग्राउंड में उसे आपको select कर लेना है और यह मेरा पीडियाफ है इसे आपको ओके कर देना है यहां पर आटोमेटिक रहेगा ओके कर देना है तो यह पीडियाफ आपका ओपन हो चुका है आप जब ओविएस से वीडियो रिकॉर्ड करेंगे तो यह पार्ट भी आप आजाएगा यह पार्ड भी है ना आप चाहते हैं कि नहीं आए तो इसके लिए क्या करना है माउस के लेफ्ट बटन को प्रेश करके रखना है और इसे आपको फैला लेना है अब जब आप वीडियो रिकॉर्ड करेंगे तो आपका यह पॉर्शन ही दिखेगा अब आपको क्या करना है फिर से सोर्स में आना है और प्लस का एकन पर क्लिक करना है फिर से आपको विंडो कैप्चर करना है और इसे ओके कर देना है अब आप यहां देखिए यह जो विंडो है यहां पर आपको लेना है कौन सा जूम एप लेना यह तो आपका यही विला आ इसको select कर लेना है अभी नहीं दिख रहा है ग्रीन कलर वाला जो बैक्राउंड था अब क्या करना है capture में आना है और automatic में आना है और यहां पर window graphics कर देना है इसको select कर लेना है और देखिए आगिया है अब इसे okay कर देना है करने के बाद क्या करना है कि अगर आप चाहते हैं कि यह ब्लैक क्लर ना आवे तो इसके लिए क्या करना है और यहां पर यह ऐसे करने के बाद करसर को ले जाना है ऐसे जब दिखेगा तो उसके बाद आपको क्लिक करके रखना है एक उंगली से और दूसरे उंगली से माउस के left button पर click करना है और उसके बाद उसे drag करना है नीचे से विसी तरह से आपको करना है drag और आप चाहते हैं कि overall पूरी तरह से ये थोरा सा छोटा हो जाए वीडियो इसके लिए आपको इस तरह से करना होगा और इसे आप किसी एक corner पर लगा दे तो चलिए मैं आप यहाँ लगा देता हूँ तो आप देखेंगे कि background color बिल्कुल remove हो जाएगा अब क्या करना है कि ये वला जो है आपका window capture second है इस पर आपको mouse का right button क्लिक करना है जैसे क्लिक करेंगे तो filter आएगा filters पर आपको क्लिक करना है और यह जो plus का icon इस पर क्लिक करना है और chroma key है chroma key effect ही हमको डालना है chroma key पर हमें press करना है जैसे करेंगे तो इसे ok कर देंगे और देखे background color remove हो चुका है आप इन bars को आगे पिछे करके आप देख सकते हैं और अच्छा effect अगर आपको हो चुका है और यह मेरा पीडियाफ का white color है बिल्कुल white color ही देख रहा है तो इसे आप log कर सकते हैं और इस तरह से इस वीडियो में यहीं तक thanks for watching